नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जयराम महतो को गिरफ्तार नहीं कर सकी रांची पुलिस। गिरिडीह लोकसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी जयराम महतो को रांची पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकी है और बैरक बोकारो से रांची लौट गई। रांची की नगड़ी पुलिस गिरफ्तारी वारंट लेकर बोकारो पहुंची थी ताकि नामांकन दाखिल करने के बाद जयराम महतो को गिरफ्तार कर लिया जा सके, लेकिन पुलिस की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। चुनावी सभा के बाद जयराम महतो ने गिरफ्तारी देने से इनकार कर दिया। इस दौरान उनके समर्थकों व पुलिस के बीच नोकझोंक भी हुई है। बता दें, नामांकन दाखिल करने के बाद जयराम महतो ने रांची पुलिस से कहा कि वे बोकारो के चास स्थित सभा स्थल पर गिरफ्तारी देंगे। उन्होंने चुनावी सभा करने दी जाए। वे समर्थकों के बीच सभा स्थल पर पहुंचे। पहले उन्होंने शाम पाँच बजे तक लोगों को संबोधित करने की बात कही थी। जब गिरफ्तारी देने की बात आई तो उन्होंने गिरफ्तारी देने से इनकार कर दिया है। इस दौरान पुलिस और समर्थकों के बीच हल्की नोकझोंक हुई। समर्थकों ने गो बैक के नारे लगाए। आखिरकार पुलिस बैरक लौट गई है। हालांकि जयराम महतो ने मंच से नॉमिनेशन रद्द करने की धमकी देने पर चुनौती देते हुए कहा है कि संविधान पर विश्वास रखते हुए सदन जाने के लिए मैंने नामांकन दाखिल किया है। अगर आप नॉमिनेशन रद्द करने की धमकी देते हैं तो हम झुमरा और पारसनाथ में रहकर अपना काम करेंगे। हमें अपराधी बनाने की कोशिश नहीं करें। जयराम महतो के नामांकन को लेकर बड़ी संख्या में लोग पहुंचे थे। बीजेपी आरक्षण खत्म करने का षड्यंत्र रच रही चंपई सोरेन। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि भाजपा आरक्षण को समाप्त करने का षड्यंत्र रच रही है, इसलिए लोकसभा चुनाव में 400 के पार सीट लाना चाह रही है ताकि पूर्व बहुमत लाकर आरक्षण नीति में छेड़छाड़ कर सके, लेकिन इंडिया गठबंधन भाजपा के इरादे को कभी पूरा नहीं होने देगा। लोकसभा चुनाव में भाजपा 150 सीटों के अंदर ही सिमट कर रह जाएगी। महागठबंधन चतरा लोकसभा ही नहीं अपितु झारखंड की सभी 14 सीटों पर मजबूती से जीत दर्ज करेगा। मुख्यमंत्री मंगलवार को कांग्रेस प्रत्याशी केएन त्रिपाठी के समर्थन में चतरा कॉलेज के समीप चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि 10 वर्षों में भाजपा झूठ बोलकर और जनता को ठग कर सत्ता में रही है। 2019 में डबल इंजन की सरकार ने 11 लाख गरीबों को राशन कार्ड रद्द कर दिए हैं। बाबूलाल मरांडी ने जेएमएम को बताया झारखंड विरोधी। झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री व भाजपा के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के गरीबों, किसानों, मजदूरों, महिलाओं, युवाओं और बुजुर्गों की चिंता की है। यदि हमें इसी प्रकार हर वर्ग की चिंता करने वाला नेतृत्व चाहिए तो मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है और इसके लिए कोडरमा संसदीय क्षेत्र से भाजपा की प्रत्याशी अन्नपूर्णा देवी को भारी मतों के अंतर से जिताकर दिल्ली भेजना है। उन्होंने भरोसा जताया कि पिछले चुनाव में मुझे और अन्नपूर्णा देवी को जो वोट मिले थे, इस बार उन दोनों को मिलाकर सारे वोट भाजपा को मिलेंगे। वे सतगावां के बासोडीह हटिया मैदान में भाजपा प्रत्याशी अन्नपूर्णा देवी के पक्ष में जनसभा को संबोधित कर रहे थे।
Jharkhand में हीट वेव का येलो अलर्ट, पाँच मई से बारिश। Jharkhand में अभी हीट वेव से राहत नहीं मिलने वाली है। पाँच मई तक राज्य में हीट वेव की स्थिति रहेगी, इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि पाँच मई से मौसम का मिजाज बदलेगा और बारिश की संभावना है। वहीं Jharkhand में पाँच मई तक हीट वेव का कहर बरपेगा, इसके बाद राहत की उम्मीदें हैं। दो व तीन मई को पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, बोकारो, धनबाद, देवघर, जामताड़ा, दुमका, पाकुड़, गोड्डा व साहेबगंज में हीट वेव की स्थिति देखी जा सकती है। वहीं चार मई को सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, पाकुड़ व गोड्डा जिले में कहीं कहीं हीट वेव कहर बरपाएगी। वहीं पाँच मई को सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम जिले में कहीं कहीं हीट वेव का असर दिखेगा। हीट वेव को लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand कांग्रेस के एक्स हैंडल पर भारत में लगी रोक। Jharkhand कांग्रेस के सोशल मीडिया एक्स हैंडल पर कार्रवाई की गई है। एक्स ने Jharkhand कांग्रेस के हैंडल पर भारत में रोक लगा दी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का फर्जी वीडियो पोस्ट करने के आरोप में एक कार्रवाई की गई है। एएनआई के मुताबिक एक कानूनी मांग के जवाब में भारत में एक्स द्वारा Jharkhand कांग्रेस का हैंडल रोक दिया गया। इस हैंडल पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का एक डीप फेक मार्फड वीडियो पोस्ट किया गया था। बता दें, दिल्ली पुलिस ने Jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के फर्जी वीडियो मामले की जांच के लिए दो मई को बुलाया है। वहीं दिल्ली पुलिस के विशेष प्रकोष्ठ द्वारा 28 अप्रैल को इस संबंध में एक प्राथमिकी दर्ज की गई थी। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि दिल्ली पुलिस से उन्हें मंगलवार को नोटिस मिला है, लेकिन यह समय से परे है कि उन्हें नोटिस क्यों दिया गया है। जमशेदपुर में मिला स्वाइन फ्लू का संदिग्ध मरीज। Jharkhand के जमशेदपुर के परसुडीह के नामोटोला में स्वाइन फ्लू का संदिग्ध मरीज मिला है। मरीज की उम्र करीब 48 साल है। टाटा मोटर्स अस्पताल में इसका इलाज चल रहा है। स्वाइन फ्लू का लक्षण पाए जाने के बाद सर्विस लाइन विभाग को सूचना दी गई है। सर्विस लाइन टीम ने अस्पताल पहुंचकर मरीज का स्वैब लिया है। इसके बाद जांच के लिए एमजीएम मेडिकल कॉलेज भेजा गया। मरीज की कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है। सर्दी, खांसी, बुखार और सांस लेने में परेशानी के बाद मरीज को टाटा मोटर्स अस्पताल में भर्ती कराया गया। रांची में भीषण टक्कर, पति पत्नी और दो बच्चों की मौत। Jharkhand की राजधानी रांची में खलारी थाना अंतर्गत भेलवाटांड़ में एक चार पहिया वाहन और मोटरसाइकिल के बीच आमने सामने की भीषण टक्कर हो गई। इस हादसे में एक ही परिवार के पति पत्नी और दो बच्चों की मौत हो गई है। वहीं एक बच्चे की हालात गंभीर बनी हुई है। जानकारी के मुताबिक यह खुलासा बुधवार शाम साढ़े सात बजे का है। हादसे में जान गंवाने वाले पति पत्नी और बच्चे एक ही मोटरसाइकिल पर सवार थे। पूरा परिवार एक ही मोटरसाइकिल से पिपरवार से प्रतापपुर जा रहा था। इसी बीच सामने से आ रही एक चार पहिया वाहन से मोटरसाइकिल की सीधी टक्कर हो गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि पत्नी और बेटी की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं गंभीर रूप से घायल पति और दोनों बेटों को तुरंत सीसीएल के बचरा अस्पताल पहुंचाया गया। हालांकि उन दोनों को भी बचाया नहीं जा सका। अस्पताल में इलाज के दौरान पति और एक और बेटे की मृत्यु हो गई है।
यूपी में झारखंड के तीन श्रमिकों की मौत। उत्तर प्रदेश के महाराजगंज ज़िले के ब्रिजमनगंज में ईट भट्टे की दीवार गिरने से झारखंड के तीन श्रमिकों की मृत्यु हो गई। हादसा बुधवार की शाम पाँच बजे हुआ है। घायल दो श्रमिकों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। नौसागर गाँव के समीप ब्रिजभूषण का ईटा भट्ठा है। बुधवार की शाम श्रमिक ईट की निकासी में लगे थे। इसी दौरान दीवार भरभरा कर श्रमिकों के ऊपर गिर गई, जिससे अफरा तफरी मच गई। स्थानीय लोगों ने श्रमिकों को बाहर निकाला है। मलबे में दबने से 30 वर्षीय संतोष उरांव, 36 वर्षीय पार्वती और 21 वर्षीय सुशीला उरांव जीमा की मौके पर ही मृत्यु हो गई। वहीं रमेश और शांति को गंभीर हालात में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र धानी पहुँचाया गया है। झारखंड में अब तक आचार संहिता उल्लंघन के 41 मामले दर्ज। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि चुनाव की सूचना के बाद से अब तक झारखंड में आदर्श आचार संहिता उल्लंघन के कुल 41 मामले दर्ज हुए हैं। इनमें सबसे अधिक पलामू, हजारीबाग और रांची में छह छह मामला दर्ज हुए हैं। वहीं धनबाद में पाँच, सरायकेला खरसावां में चार, गढ़वा और गिरिडीह में तीन तीन, सिमडेगा में दो तथा साहेबगंज व खूंटी में एक एक मामले दर्ज हुए हैं। उन्होंने बताया है कि झारखंड में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के चुनाव के लिए अब तक कुल 25 नामांकन पत्र दाखिल किए गए। इनमें चतरा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से 12, कोडरमा से सात और हजारीबाग से छह नामांकन दर्ज हुए हैं। वहीं गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए अब तक कुल तीन नामांकन पत्र दाखिल किए गए। वहीं झारखंड के तीसरे चरण के चुनाव के लिए अब तक कुल चौदह नामांकन किए गए हैं। कल्पना सोरेन ने फिर किया नामांकन। गिरिडीह में गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए बुधवार को एक बार फिर पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन नामांकन किया है। कल्पना सोरेन गिरिडीह समाहरणालय में जिला आपूर्ति अधिकारी सह गांडे के निर्वाची पदाधिकारी गुलाम समदानी के समक्ष दो सेट में नामांकन दाखिल किया है। इसके पहले भी वह दो सेट में नामांकन पत्र दाखिल कर चुकी है। अभी तक गांडे से कल्पना सोरेन के अलावा अवधेश कुमार सिंह और सैयद आलम ने नामांकन दाखिल किया है। वहीं भाजपा प्रत्याशी दिलीप वर्मा गुरुवार को नामांकन करेंगे। इधर कोडरमा संसदीय क्षेत्र से बुधवार को इंडिया के उम्मीदवार माले नेता विनोद सिंह के साथ निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में झामुमो के बागी नेता सह पूर्व विधायक जयप्रकाश वर्मा ने नामांकन दाखिल किया है। बता दें, निर्वाची पदाधिकारी गुलाम समदानी के अनुसार हर प्रत्याशी अधिकतम चार सेट में नामांकन दाखिल कर सकता है। धन्यवाद।